हाई वैस मेरे ना मायूश और आज अपन बात करने वाले तूंड़ेट सेशी की दो बात के बारे में गईस तूंड़ेट सेशी में दो बात के बीच में बहुत सारे लोगों को कन्फिजन था हो सकता है आपको भी है तो इसलिए आप इस वीडियो पर हम तो इस बात दोनों अ फीडबेक है वो लिया है एक दो से नहीं बहुत सार लोगों से पूछाया सब कुछ समझा है खुछ जो एक टेस्ट करके चला के देखिए सब कुछ उनके जो स्पेसिफेक स्पेसिविकेशन्स है माइलीज है जो भी मैंटेनेंस फगेट है उन सभी का रिजल्ट जो एक सम पर करके यह वीडियो एक चोटी वो रिजल्ट में इस वीडियों को साथ में शेर करना लों तो काई डायर्क ली बात करते है इस पैक्स के बारे में पहले में बजाए शपल्सर नस्ट के बारे में बात कर लेता हूं तो इसके नदर नाइंटेन पॉंट फाइशी का कुल्ड इंजन है जो प्रोडियूस करता है 20BHP की पावर 18.2 निटल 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 अफ टॉक के साथ में और इसके अंडर जो है फाइशी स्पीड का मैनल गैर बॉक्स है तो पावर जो है एनस्टोंड की जादा है अब बात करते हैं माइलेज की क्योंकि यह पहले सारी च करा है फिर जो एवरेज माइलेज निकला है मतलब कि लगभग अल्मूस्ट सभी लोगों ने कितना बताया है तो पलसर नस्टोंड का माइलेज जो ओर रोल है सीटी में भी हाइवे पे भी बंपर टू बंपर ट्रैफिक में भी इन सभी जगे 35 किलोमेटर पर लीटर का माइ और इसके अंदर जोए दोनों में 12 लीटर का फ्यूल टैंक है और टू लीटर का जोए रिजर्व लगता है इसके दर बलसर नस्टोंड में और जो पंट फाइफ लीटर का रिजर्व है टू हंडेट फॉर वी के अंदर अब बात करता हूं मैं इसकी राइडिंग के बारे म पावर काफी अच्छी डिलिवरी होती लॉंग टम तक डिलिवरी होती पावर की उसके अंदर और जो नस्टोंडेट वह भी चलने में अच्छी पर आपको मजा जो है टूनिट फॉर वी चलाने में ज्यादा आगा अगर कंपर इसन की बात करो परस्नली मैं बोल रहा हूं क कि अपाची आई टिया टूनिट्ट फॉर वी जो ये चलने में मुझे ज्यादा अच्छ लगती बले पावर दो ढीएच्पी की ज्यादा रहा है पर जो चलाने का जो मजा आता है वो टूनिट फॉर वी में ज्यादा आता है पलसर एन इसा नहीं के पॉनिट में मजा नी है है उसमें driving feel नहीं है comfort नहीं राइडिंग अची नहीं पॉस्चर अचा नहीं सब भी चीज़ें बेस्ट है पर compare हो रहा है तो compare में जो है फोर वी जो है आगे निगल दाती है अब अब अगर बात करो मैं अब सब्सक्राइब अब अगर इसकी प्राइजिंग के बारे में तो एक एक standard variant आता है Pulsar में और एक ABS वाला वेरींट आता है दोनों में 10,000 का डिफरेंट्स है और महीं 204 वी की बात करो तो इसके नर पांच वेरींट आते हैं सब अलग अलग Carburettate वाला fuel injection वाला rear disc brake तो common है मिल जाएगी ABS वाला और एक जो भी आई गया था fuel injected ethanol वाला तो गाईज मेरा जो दोनों में से एक एक वेरींट पिक अप है वो पल्सर एनस तुनरेट में से ABS वाला वेरींट में पिक कर रहा है एक लाग 10,000 का जो एक शोरूम प्राइज है और जो अपाचे 204 वी है उसके अंदर जो है प्राइज करता है उसके पुरान अपहस्ट है कोई दिकत नी दोनों गाड़ी अच्छी है पर दोनों में जो एक पिक अप करना प्राइस की बात करों तो एक लग 10,000 की और एक लाग 10,000 का सबस्ट ही इसकी है एक शोरूम में दिफरेंस है पर आप कहां रहते हैं उसके पर वहां सक डिखर कर दिफर करती है अब बात करता हूं आपको कुन सी वाइक लेने चाहिए इंट्स, तो दोनों बाइक बैस्ट है, और त्युन ट्रैइड लेने चाहिए अगर पलसर लेनी है, वह क्यों लेनी पलसर आप तब लीचे जब आपको एक मस्कूलर डिजाइन के आपको लॉंग टम के लिए यूज करनी है तो आप ले सकते हैं उसका मेंटेनेंस लो है इन कंपेर टो अपाचे रटीर फॉर वी तो यह सभी चीज़ें अगर आपके लिए माहिने रखती है माइलेज उसका ज्यादा है तो आप पलसर के साथ में जा सकते हैं पलसर एक प्लसर नहीं प्लसर नहीं प्लसर नहीं अविलेबल नहीं है तो उन सब्सक्राइब करना है तो आप जो है टूंडेट फॉर भी लिये सकते हैं पर तून मतलब अपाचे का एक कॉन से बहुत बड़ा अपाचे लिमिटेड एडिशन निकाल देता है बहुत जल्दी बाइक क हो जादा कम हो जाती प्लस इसके मेंटेनिस भी जो है बजाच की गाडियों से थोड़ा सा जादा रहता है टीवी इसका इसके पार्ट जो है वह तो अब इसी लिए वेलेबल होने लग गए पर आप देख लेना क्योंकि लिए बजाच की शोरूम तो अल्मोस मिल जाते हैं अगर मिल रही है तो भी आप यहां पर जो है ट्राय करना कि टीवी इसकी जो बाइक आप तूनेट फूर विलेक चल रही है फिर उसके ओपर जो एक तरह से फ्लेक्शिप मॉडल ही टीवी इसका तो आप यह सारी चीजिए एक बार ध्यान रख लेना कि आप जहां रहेते है आपको जो है इसके पार्ट्स अवेलेबल हो रहे है नहीं है सर्वीस प्रॉपर हो रही है कर लिए टीवी इसके सर्वीस थोड़ी सी कम अच्छी लगती है इन कंपेर तू बजाज तो यह चीज आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना तो बैस्ट पीकप कोई भी नहीं है दोन सब्सक्राइब कर सब्सक्राया टOO करते सानिल को सा मिलता है सब्सक्राइब कर सकते हैं और पाइंस और कोई पढ़ता है मैंनिस वगेरे से और आपको है टी subt später हृ बेली से ब्यचे चाहि जोयएाँ और आपको चेंछ करनी हर इक-टोeth तो आफकोर्स आपाचा आप आप ले सकते हैं बैस्त बाइके परफोर्मेंस वाइस भी बहुत अच्छी है वो बाइक राइडिंग वगेरे क्वालिटी उसके सबी चीजह में बहुत अच्छी लगी मुझे वो बाइक तो यह था मेरा कंक्लूजन इस बाइक को लेके तो यह स अच्छी वीडियो डालो तो आपके पास नोडिविकेशन आजाए और कोई भी वीडियो जो है आप निस नहीं करो और अगर अगर आपको कुछ भी डाव टो अटो मोबिल से रिलेटेड कुछ भी बूचनायकार बाइक स्कूटर से रिलेटेड तो नीचे कमेंड कर देना ह मेरे सुचल मीडिया के लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है महां कि आप मुझे जाइन कर देना है और एक और चीज में आपको बता देता हूं आपको सारी न्यूज इंफोर्मेशन एसी चाहिए अपनी लेंग्वेज में मेरे वेबसाइट है वेवास्ती डॉट झाल